अभेद है जो क्षेत्र से और एक है जो भाव से। अखंड है द्रव्य क्षेत्र से और काल एवं भाव से। द्रव्य दृष्टि कर इसमें रमो, नित में स्वयं ही चाव से। समयसार ग्रंथाधिराज गाथा छः और सात, छठवीं और सातवीं गाथा के आधार से एक ज्ञायक भाव पर्यायों से पार और गुण भेदों से पार, परम शुद्ध निश्चय नहीं का, अर्थात दृष्टि का विषय, जिसे समयसार ग्रंथाधिराज में शुद्ध नय के नाम से कई जगह उल्लिखित किया है, गाथाओं में भी, कलशों में भी। शुद्ध नयोभ्युपैति, अविरल, याद आ गया? कौन से कलश में? शुद्ध नयोभ्युपैति, शुद्ध नय उदित होता है। आत्मस्वभावम परभाव भिन्नम, दसवा कलश, बराबर। बारहवीं गाथा, ग्यारहवीं गाथा, व्यवहारो बोधत्तो बोधत्तो, बराबर। शुद्ध नयो जो कहा, कई जगह शुद्ध नय के नाम से परम शुद्ध निश्चय नय, परम द्रव्यार्थिक नय जो परम शुद्ध निश्चय नय का विषय है, दृष्टि का विषय बुद्ध भगवान आत्मा। देखिए, दिमाग में मुझे आज के विषय के संदर्भ में विषय वस्तु कक्षा का जो और कल जो दो मैं उस धारा में से अभी बह रहा हूँ, उसकी बात मैं पहले कहता हूँ। आज अभी 25-30 मिनट हम आप लोग सातवीं गाथा के आधार से और छठी सातवीं गाथा के तुलनात्मक अध्ययन से पास होंगे, बराबर। अंत में मैं प्रयत्न करूँगा ज़रूर सात आठ मिनट कम से कम कम से कम पाँच से छः मिनट तक चैतन्य की चहल पहल के कुछ एक मार्मिक, अतिशय मार्मिक बिंदुओं की तरफ जो दृष्टि के विषय हैं, विषय के संदर्भ में उनकी तरफ मैं आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा, ठीक है। और कल जो है वो इस विषय का समापन करेंगे और सातवीं गाथा का जो भावार्थ का प्रकरण है समयसार मूल ग्रंथ में जो लिया है, उस भावार्थ का भी वांचन करेंगे, जिससे कि गाथा सातवीं कल भी अपन ने ली थी, थोड़ा सा अर्थ भी पढ़ा था। अभी यहाँ थोड़े छोटे दादा के व्याख्यान में से जो अंश है वो लेंगे और कल पूरा आद्योपांत भावार्थ पढ़ेंगे। खास करके देखो, भावार्थ भी लेंगे और नए रहस्य के अंतर्गत आलाप पद्धति का एक बहुत अपूर्व उद्धरण है जो दस प्रकार के द्रव्यार्थिक नए हैं ना, दस प्रकार के। वो दसवें नए के संदर्भ में एक दो पृष्ठ का विवेचन जो है बिल्कुल आपको कंठस्थ करने जैसा विषय है, ये दृष्टि के विषय से संबंधित। तो उस, उसी में इस विषय का समापन भी हो जाएगा। तो इस प्रकार से कल का हम सांगोपांग इस विषय का समापन करेंगे। देखिए, आप लोग यहाँ इस पुस्तक के अंतर्गत व्यक्तिगत आपके पास यदि ये जिनवाणी है, पुस्तक है आपके पास तो इसमें दूसरा जो प्रवचन है, दूसरे प्रवचन के अंतर्गत आप पेज नंबर सत्रह पृष्ठ है, दूसरा प्रवचन, थोड़ा सा वहाँ से अपन पढ़ना चाहेंगे। देखिए, कुल नौ प्रवचन हैं। इन नौ प्रवचन में हर एक प्रवचन में विशिष्ट विषय वस्तुएँ हैं। जैसे स्वपर प्रकाशक से संबंधित तन्मय होकर के जानता है कि कैसे जानता है, परमात्म प्रकाश, बराबर, नियम सार की गाथाएँ, कई ऐसे संदर्भ, कई ऐसे उद्धरण बहुत सुंदर। और सत्रहवीं अठारहवीं गाथा में अनुभूति स्वरूप भगवान आत्मा ये जानने में आता हुआ होने पर भी यह अनुभूति मैं ही हूँ, ऐसी अनुभूति प्रकट नहीं होती है। ये एक प्रकरण तो वो ज्ञायक भाव के ही इर्द गिर्द वही मूल प्रकरण उसमें पहले प्रवचन में है वो पूरा। अब वो शब्दशः तो अपन कितना पढ़ेंगे यहाँ, आपके पास तो आ, समय समय है बाद में, बराबर, उसका आनंद लीजिए आप लोग ज़रूर। अथ से इति तक, नक से सिख तक, बराबर, नक सिख, हाँ, आद्योपांत, आपाद कंठ, एक और शब्द आता है, उसमें आप अवगाहना करिएगा तो आनंद आएगा आपको। ठीक है, वीर सागर जी भाई साहब की भाषा में कहूँ ना, थोड़ा सा आपको अजीबो गरीब लगेगा, अच्छा भी नहीं लगता है, लेकिन वो साहित्यिक विधा है इसलिए मैं कह रहा हूँ। वो कहते थे किसी के प्रेम में पढ़ो कि न पढ़ो, साहित्य के प्रेम में ज़रूर पढ़ो। हाँ, ये आप लोग वाह वाह कह रहे हैं, पता नहीं क्या। हाँ, मतलब साहित्य को चाहो आप, साहित्य से बंध के चलो। साहित्य की गवेषणा, आत्म गवेशी न गृहस्थ है न जति है, एक ज्ञायक गवेशी न प्रमत्त है न अप्रमत्त। क्या कहा?
हाँ, ज्ञायक गवेशी न गृहस्थ है न जत, क्यों? अंतर की लच्छी सो अजाची लच्छपति है। हाँ, ऐसा है सब। स्वार्थ के साचे परमारथ के साथ। दुनिया में तो स्वार्थी बनना तो बहुत बड़ी डिसक्वालिटी मानी जाती है, अध्यात्म में उससे बड़ी कोई क्वालिटी नहीं। स्वार्थ के साचे परमार्थ के साचे चित्त साचे साचे वैन साचे जैन मती है, काहू के विरुद्ध नाही पर जाय बुद्धि नाही। आत्म गवेशी गृहस्थ है न जत। सारी छठी गाथा इसमें आ गई। आत्म गवेशी कहा ना, तो ज्ञायक की गवेषणा जिसे होती है। एक ग्रंथ का नाम लिख के रखो आप लोग पढ़ने के लिए, बहुत जोरदार है पुस्तक, अंतर्शोधन। अविरल पता है किसका है? दीपचंद जी सेठी गुरुदेव श्री के पास जाया करते थे, बहुत सुंदर दिल्ली के और अच्छे अभ्यासु, और उनका एक पद संग्रह है भजनों का, हित पद संग्रह। शायद भजन आप लोगों ने सुने हो, संकलन है, बहुत बढ़िया है उसका। द्रव्य बना है, भाव बना है, फिर आगे द्रव्य बना है, भाव बना है, पर्याय भी तो, ऐसा ऐसा बहुत सुंदर। फिर आगे एक शब्द लेगा ज्ञानेश्वर, कि हे ज्ञानेश्वर उसमें तू करने क्या जाता है उसमें। अकर्ता स्वभाव, द्रव्य गुण पर्याय सब स्वतंत्र स्वाधीन वस्तु है। बहुत सुंदर। हम तो यहाँ जयपुर पढ़ने आने से पहले ही एक रचना पढ़ते थे उनकी, स्वाध्याय के बाद वहाँ सेवन्थ एट्थ क्लास में जब पढ़ते थे। स्वतः परिणमती वस्तु के क्यों मालिक बनते जाते हो, अरे कौन निकम्मा है जग में जो। बराबर, ये कितना सुंदर है। कौन निकम्मा है इस दुनिया में, अपना काम नहीं करता है। कोई द्रव्य निकम्मा नहीं है। तात्पर्य पर्याय के बिना नहीं है, अपने वस्तुत्व गुणभूत कार्य के बिना। अर्थ क्रिया कार्य तो हर एक में है कि नहीं, और वस्तुत्व गुण कौन सा गुण है? सामान्य गुण है। तो वो द्रव्य में भी, गुण में भी, पर्याय में भी सर्वत्र है ना व्याप्त। गुण कहते ही उसे हैं जो द्रव्य के संपूर्ण भागों में और हाँ मतलब ये भागों में, गुणों में, पर्याय में, क्षेत्रीय विस्तार, गुणात्मक विस्तार सर्वत्र है ना।
खैर, देखिए, पेज नंबर सत्रह नीचे का अंश देखिए इसमें। इन दो छठवीं गाथा में प्रमत्त अप्रमत्त दशाओं से और सातवीं गाथा में गुणभेद से भिन्नता की बात कही गई है। इस वाक्य को आप एक तथ्य वाक्य के रूप में याद रखिए, बराबर? परीक्षा की दृष्टि से भी याद रखिए। क्या कहा फिर एक बार, छठवीं गाथा में प्रमत्त अप्रमत्त दशाओं से, पर्यायों से, और सातवीं गाथा में बोलिए गुण भेद से भिन्नता की बात कही गई है। मैंने कल इशारा भी किया था आप लोगों को, कल आपको मैंने इशारा भी किया था, द्रव्य दो हैं, नए के दो प्रकार, द्रव्यार्थिक और पर्यायार्थिक। समझ में आ गया ना सब? पूर्व ज्ञान कल का चौबीस ही घंटे हुए अभी तो, बराबर। <laughs> धारणा अवधारणा दोनों चलती रहनी चाहिए। बुद्धि पूर्वक हमें स्मरण रखने की, याद रखने की कोशिश करनी चाहिए। उसमें देखिए विशुद्धि भी होती है, उपयोग में शार्पनेस, सूक्ष्मता भी बढ़ती है। उपयोग में सूक्ष्माति सूक्ष्म प्रमेयों को पकड़ने की जितनी स्थिरता होगी, सुनना ध्यान से, बहुत आत्मार्थता की दृष्टि से बहुत मार्मिक बात मैं कह रहा हूं अभी, सुनना ध्यान से, कि सूक्ष्माति सूक्ष्म प्रमेय को पकड़ने की जितनी उपयोग संबंधी स्थिरता होगी, उसके साथ साथ उतनी ही विशुद्धि बढ़ती चली जाएगी। और जितनी विशुद्धि बढ़ेगी उतना उपयोग तत्वज्ञान में और सूक्ष्मता से लगेगा। ये याद रखें, बहुत मार्मिक। सम्यक सम्मुख मिथ्या दृष्टि का प्रकरण सातवें अध्याय में क्या लिखा है पहला वाक्य वहां, किसी कषाय आदिक ज्ञानावरणादि और कषाय आदिक की मंदता से लिखा है। मतलब ये क्षयोपशम जो बढ़ता है, जो पकड़ बढ़ती है ना तत्व की, केवल सुनने से नहीं बढ़ती है, वो परिणामों की विशुद्धि से बढ़ती है। अब अपन थोड़ा सा एक और पीछे चले, उपयोग की विशुद्धि तो वो उपयोग की स्थिरता से बढ़ेगी। बुद्धिपूर्वक अपन प्रयास करें, टोडरमल जी साहब कहते हैं ना, इसका उपयोग तो जहाँ लगाना चाहे वहाँ लगता है, और यहाँ तो पुरुषार्थ को खो करके बैठा हुआ है। वो उसमें मुनीम का उदाहरण दिया ना, व्यापारी का मेहतागिरी काम करता है जो क्लर्की का, हिसाब नहीं मिले तो कितनी बार तो उसको मिलान करता है। तो सब अपने को अभ्यास तो करत करत अभ्यास ते जड़ मती होत सुजान, रसरी आवत जात हैं शिल पर पड़त निशान, ऐसा है।
पर करत निशान।
तो ये बात याद रखिए, तीसरी बार मैं याद दिला रहा हूँ आपको। छठवीं गाथा में प्रमत्त और अप्रमत्त दशाओं से, पर्यायों से, और सातवीं गाथा में गुण भेद से भिन्नता की बात कही गई है। ठीक है, ये ये वाली पुस्तक इसमें है, मिला नहीं आपको? स्क्रीन के ऊपर आया नहीं? ये ना दृष्टि का विषय पुस्तक में हम्म, दूसरा प्रवचन बीच में। इन दोनों ही गाथाओं में अब देखिए दृष्टि का विषय। हाँ। पेज नंबर मैंने कहा ना सत्रह पेज है दूसरा प्रवचन है दादा का। लो ना पुस्तक ही दोनों है उनको। चलिए सुनिए आप लोग कोई बात नहीं। इन दोनों ही गाथाओं में पर्याय से भिन्नता की ही बात की गई है। सुनना ध्यान से। अब ऊपर कहा था वहाँ प्रमत्त अप्रमत्त दशाओं से, और सातवीं गाथा में कहा था गुण भेद से। अब उन दोनों को मिला करके कह रहे हैं कि दोनों ही गाथाओं में पर्याय से भिन्नता की ही बात है। क्यों गुण भेद भी तो क्या है? पर्याय ही तो है ना। बोलिए तो सही आप, गुण भेद भी तो क्या है? कल का ना भेद सो व्यवहार पर्याय के खाते में जाता है। क्योंकि प्रमत्त और अप्रमत्त दशाएँ तो पर्याय हैं ही, साथ ही गुणभेद भी पर्याय ही है। क्योंकि देखो कितना सुंदर हेतु दिया, वह भी भी क्यों लिखा? पर्याय तो पर्यायार्थिक नय के विषय हैं ही, लेकिन गुण भेद भी पर्यायार्थिक नय के ही विषय हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यह तो पहले स्पष्ट किया ही जा चुका है कि जो पर्यायार्थिक नय का विषय बनेगा, ये एक बहुत सुंदर स्टेटमेंट है, जो भी पर्यायार्थिक नय का विषय बनेगा उन सभी की पर्याय संज्ञा है। पर्याय संज्ञा किसकी होती है? कि जो भी पर्यायार्थिक नय का विषय बनेगा उन सब की संज्ञा कौन सी होती है? पर्याय संज्ञा। याद रखना, वो द्रव्यार्थिक नय के विषय, पर्यायार्थिक नय के विषय, बराबर। जैसे सामान्य के सामने विशेष, तो विशेष कौन से नय का विषय है बोलो तो? विषय विशेष जो है कौन से नय का विषय है? पर्यायार्थिक नय का, बराबर। ऐसे ही आगे इसमें अभेद भेद क्षेत्र में तो भेद जो है वो किस नय के विषय हैं? पर्यायार्थिक नय के विषय। ऐसे नित्य और अनित्य, तो अनित्य किस नय के विषय हैं? पर्यायार्थिक नय के विषय। इस प्रकार द्रव्य, क्षेत्र, काल और भाव। क्यों मधुर कोलाहल चल रहा है? उसकी पीडीएफ है आपके पास, है ना?
ऐसा लगा जैसे ये हनुमान जी संजीवनी बटी लेने के लिए <laughs> इतनी लंबी चौड़ी खोज करनी पड़ रही है। खैर, सुनिए ध्यान से। यह तो पहले ही स्पष्ट किया ही जा चुका है कि जो जो पर्यायार्थिक नय का विषय बनेगा, उन सभी की पर्याय संज्ञा है। अब सुनना उपयोग एकाग्र करके। सातवीं गाथा में भगवान आत्मा में गुणों का निषेध इष्ट नहीं है। पर्सनल आपकी पुस्तकें यदि हैं तो अंडरलाइन करने जैसा स्टेटमेंट है। क्या कहा? गुणों का निषेध इष्ट नहीं है। जबकि गाथा में क्या लिखा था? गाथा मूल में क्या है कि नवीनाणम नविचरितम नवदंसनम लिखा है ना मूल में। फिर भी कह रहे हैं कि गुण, गुणों का निषेध इष्ट नहीं है, क्योंकि अनंत गुणों का अखंड पिंड तो भगवान आत्मा ही है, निषेध तो गुण भेद का है, गुणों का नहीं। अच्छा मैं कई बार ऐसी कल्पना करता हूँ अविरल जी, हमारे उसके निषेध करने से वस्तु में से निकल जाएँगे वो। जैसे मैंने दो दिन पहले आपको उदाहरण दिया था, पंडित साहब हमारा जो सब्जेक्ट है, हम जो परीक्षा देंगे, दृष्टि के विषय का जो पेपर हम देंगे, हमारे लिए तो ये चालीस ही मार्क्स का पेपर, दस मार्क्स का तो हमने वो एक्सप्लेनेशन वाला प्रश्न तो माइंड में से निकाल दिया, क्योंकि हाँ आउट ऑफ कोर्स हैं, लेकिन अपने कहने से वह टॉपिक आउट ऑफ कोर्स थोड़ी ना होता है। क्या कहा मैंने? हमारे निकाल देने से वो थोड़ी ना चला जाता है, वो वस्तु स्वरूप में तो है ही ना। गुण तो रहेंगे, सुनो, गुण तो रहेंगे, दृष्टि में से तुझे गुण भेद छोड़ने होंगे, ये है न्याय, बराबर। तो कहते हैं निषेध तो गुण भेद का है। आपसे यदि ऐसे विकल्पात्मक प्रश्न पूछे जाएं, सातवीं गाथा में गुण रिक्त स्थान फिल इन द ब्लैंक्स का निषेध किया गया है, तो क्या होगा? गुणभेद का निषेध। जबकि गुणों का रिक्त स्थान निषेध नहीं किया गया है। तो अस्ति नास्ति दोनों बातें। निषेध तो गुणभेद का है और गुणभेद पर्यायार्थिक नय का विषय होने से पर्याय ही है। यह बात अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। दृष्टांत तो मतलब वो वीतराग भाव के संदर्भ में, समभाव समता भाव के संदर्भ में बिल्कुल समझे, समझ लीजिए गले में अटका हुआ उदाहरण है। दैनिक स्वाध्याय में मैं प्राय एक बात करता हूँ, सुनिए आप लोग सभी शास्त्रीय विद्वान आप व्याख्यान के लिए जाते हैं तो लोगों में मालूम समाज में कैसी समस्या होती है, वो अपना अभिप्राय पूछते हैं। अच्छा आप सुबह कौन सा शास्त्र लेंगे, शाम को कौन सा शास्त्र लेंगे, और वो जोरदार 500-700 पेज के ग्रंथ का नाम देवे ना अपन, और पंडित जी तो बहुत बड़े पंडित जी हैं, समय सार लेंगे, प्रवचन सार लेंगे, और आप बोलो कि बाल पोथी भाग एक लेंगे, अरे ये तो छोटा मोटा पंडित है। मतलब जीवों के चित्त में पुस्तकों के, शास्त्रों के आकार प्रकार के साथ भी पक्षपात की भावना पड़ी। लेकिन मैं आपको डंके की चोट बताता हूँ, बाल पोथी भाग एक ही अपने आप में समय सार है पूरा, और छह अध्याय पहले के, मैं जीव हूँ, मुझमें ज्ञान है और मैं ज्ञान से, बस बात पूरी। जीव तत्व का भेद विज्ञान हो गया उसमें। शरीर अजीव है, दूसरा अध्याय, वो दूसरे दिन 24 घंटे बाद बच्चा पढ़ेगा, उसमें ज्ञान नहीं है और वो जानता नहीं है। आगे फिर वो भेद विज्ञान वाले सारे पाठ हैं, तीसरे चौथे पांचवें छठे। स्वपर भेद विज्ञान की तो मूल बात है ना, तो वही तो बात यहाँ समय सार में भी है। अप्पा सो परम अप्पा, चाहे परमात्मा प्रकाश में पढ़े, योग सार में पढ़े, चाहे ज्ञायक भाव वाली गाथा यहाँ पढ़े, चाहे शुद्ध अंतस्तत्व नियम सार में पढ़े, पूजित पंचम भाव की परिणति चाहे अड़तीस में पढ़े, हाँ पूवत्त शैल भावा चाहे पचासवीं गाथा में पढ़े। अरे जिनागम के कौन, जिनागम का ऐसा कोई भी प्रकरण बताओ जिसमें प्रयोजनभूत दृष्टि के विषय वाली बात हमें नहीं निकाल पाते। बशर्ते अपने पास होनी चाहिए दृष्टि। इंग्लिश में एक बहुत फिलोसोफर का एक जोरदार एक स्लोगन है, हम ट्वेल्थ यहाँ पढ़ते थे उपाध्याय वरिष्ठ में, पाश्चात्य दर्शन हमारे कोर्स में आपके भी हैं शायद, पाश्चात्य दर्शन, भारतीय दर्शन है, उसके साथ साथ वो साठ मार्क्स का तो सिक्सटी, सिक्सटी का भारतीय दर्शन, फोर्टी मार्क्स का वो पाश्चात्य दर्शन था। उसमें सोक्रेटिस, एरिस्टोटल, प्लूटो, ये सब एक ग्रीक फिलोसोफर के संदर्भ में सारी चर्चाएं। उसमें एक स्लोगन आता था, उस बुक में आता था, Indian culture says us close your mind, close your eyes and open your views. कि आप अपनी आंखें बंद कीजिए और दृष्टि को खोलिए। असल में होता क्या है, अपनी आंखें खुलती हैं, दृष्टि बंद होती है।
अभी व्यूज़ जो है ना, दृष्टि वाली बात है, केवल आँखें खोलने से नहीं होता है। वैदिक संस्कृत में आप लोगों ने पढ़ा होगा, चरैवेति चरैवेति, बराबर, चरण वै मधुविंदती। अरे वो घूमते रहने वाला जो है वो मधु फल को प्राप्त करता है। सूर्य का उदाहरण दिया उसमें, हाँ, सूर्यस्य पश्यमानम श्रेयाणम, ऐसा उदाहरण दिया उसमें कि बैठ सोते रहने वाले का भाग्य सोता रहता है, बैठने वाले का भाग्य बैठा रहता है, खड़े होने वाले का भाग्य खड़ा रहता है, और घूमते रहने वाले, चलते रहने वाले का भाग्य भी, चार अवस्था है उसमें, मतलब भाग्य की चार अवस्था। आप समझो अविरल जी ठंड के दिनों में जोरदार रजाई ओढ़ करके सोए हैं, बराबर, और जो भी वार्डन है अथवा समझ लीजिए हमारे समय में आदरणीय शांति जी भाई साहब ही वो खुद ही आते थे रूम में, खटखटाते थे। तीसरी बार, चौथी बार, तो हमारे क्लास में एक उमाकांत नाम का हमारा एक मित्र था, वो बोला कि शांति जी अभी तो दो ही बार आए, तीसरी बार आएँगे जब मैं उठूंगा। मतलब वो राह देखे तीसरी चौथी बार आएगा तब। लेकिन भाई अपॉर्चुनिटीज डोंट नॉक ट्वाइस, क्या कहा? ये अवसर जो हैं कभी भी दोबारा हाँ नहीं खटखटाते अपने दरवाजे पर, एक ही बार आते हैं। यदि अवसर चूका तो भव भव पछताएगा, फिर काल अनंत अरे दुख का घन छाएगा। और अपने आप से एक सवाल पूछवाया उसमें, तू कौन कहाँ का है, किस गति में जाए। ऐसा है, सोचना चाहिए हमें। हम्म, यदि अवसर चूका तो भव भव, भव भव ये द्विवचनांत है कि अनंत वचनांत है? <laughs> भव भव लिखा ना, दो भी तो अनंत है ना, इसलिए प्राप्त समय की कीमत अब अवसर सभी प्रकार से आ चुका है। यदि ऐसे अवसर चला जाए, टोडरमल जी साहब का वाक्य, यह अवसर चला जाएगा तो महादुर्लभ चिंतामणि रत्न सोचिए, बहुत अंदर में गौरव और महिमा के साथ हमें इसका आनंद लेना चाहिए। अध्यात्म आवे, आगम आवे, करणानुयोग आवे, प्रथमानि बड़े चाव से, बड़े चाव से, बड़ी निष्ठापूर्वक, श्रद्धापूर्वक। हम तो हाँ ऐसा गुरुदेव श्री का जो है तकिया कलाम, સમજાય છે કાંઈ बोलते ना, સમજાણું કાંઈ बोलते हैं। तो कई बार मालूम, सुनो, સમજાણું કાંઈ का भी वे अर्थ करते हैं कि એમ પૂછીએ છીએ સમજાણું કાંઈ, કાંઈ સમજાણું એમ પૂછીએ છીએ, બધું સમજાઈ જાય તો નિહાલ થઈ જવાય, मतलब सब कुछ समझ में आ जाए तो तो निहाल हो जाए। તો કાંઈ સમજાય છે એટલે કઈ અપેક્ષાથી સમજાય છે, फिर उस समय न्याय की व्याख्या करते हैं वो। नयति इति न्याय, जो ले जाए लक्ष्य तक। तो ये है, इसलिए हमें वक्तुर अभिप्रायो नय, वो अभिप्राय, वो भाव। हाथ खड़ा करेंगे। आज आदरणीय अभय जी भाई साहब ने पारिणामिक भाव के संदर्भ में कोई एक अपूर्व सत्य का रहस्योद्घाटन किया था। याद है आप लोगों को? क्या कहा था उन्होंने? बोल अविरल। चलो पीछे से और भी मित्र, हाँ आप बोलिए। बहुत सुंदर, बस यही मैं सुनना चाहता था कि वो कोई त्रैकालिकता, ये उसका लॉजिक नहीं है कि पारिणामिक भाव वाला, वो भाव स्वरूप है, वो तो काल वाला फैक्टर है, त्रैकालिक वाला। और कितना सुंदर उसका विश्लेषण, बिल्कुल वो एक दो मिनट का तो समझ लीजिए उस स्वाध्याय में से, उस कक्षा में से उस क्लिप को अलग से निकाला जाए। पारिणामिक भाव, छप्पन नंबर की गाथा में पढ़िए आप, पारिणामिक भाव की व्याख्या क्या लिखी, बिल्कुल उसके साथ वो मेल खाता हुआ इतना सुंदर स्वरूप। तो ऐसी ऐसी गहरी बातें जो हैं उनको पकड़नी चाहिए, समझने की। मैं तो देखिए ये जितनी भी प्रवचन सार की कक्षा हैं, इष्टोपदेश की हैं, इनको आप बार बार फिर सुनिएगा, दो बार, तीन बार, चार बार, बार बार सुनिए। दोबारा पहली बार सुनने से अवग्रह, दूसरी बार सुनने से यह, और फिर कहीं जाकर के तो तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार, बारंबार हमें सुनना चाहिए। चलिए देखिए इसमें सातवीं गाथा में भगवान आत्मा में गुणों का निषेध इष्ट नहीं है, क्योंकि अनंत गुणों का अखंड पिंड तो भगवान आत्मा है ही। निषेध तो गुण भेद का है, और गुण भेद पर्यायार्थिक नय का विषय होने से क्या कहा, पर्याय ही है। यह बात अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। यहाँ एक प्रश्न संभव है, यदि दृष्टि के विषयभूत आत्मा में पर्याय शामिल नहीं है तो फिर उस आत्मा के द्वारा जानने का काम भी संभव नहीं है, क्योंकि जानना तो स्वयं, देखो दृष्टि का विषय, सुनना ध्यान से, उपयोग बहुत एकाग्र करके सुनना, दृष्टि का विषय, फिर एक बार बोलता हूँ, दृष्टि का विषय, तो वो तो दृष्टि का जिसका विषय है, वो जिसका है वो कौन है, वो दृष्टि वो कौन है, कौन है वो, वो, वो त्रिकाल विषय है, क्या है वो? दृष्टि का में जो दृष्टि कहा ना, वो तो पर्याय ही है ना, वो तो दृष्टि ही है ना, वो वृत्ति ही है ना। आप लोगों को मैंने एक सुंदर स्लोगन बताया था, वृत्ति का, वृत्ति मान का आलंबन होना यही विश्व का परम सौंदर्य है। आदरणीय युगल जी बाबूजी का ये वाक्य है। हाँ, वृत्ति का आलंबन कौन होना चाहिए? वृत्ति मान, द्रव्य स्वभाव, यही तो विश्व का परम सौंदर्य है, वस्तु स्वभाव का यह सौंदर्य है।
तो कहते हैं, जानने रूप पर्याय के कारण ही आत्मा ज्ञायक कहा जाता है। ज्ञायते जान, जानाती थी ज्ञायक। जानने रूप पर्याय के निषेध हो जाने पर आत्मा को ज्ञायक कहना भी, क्योंकि वो जो इसको गुजराती में जाणग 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 स्वभाव, जाननशील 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 स्वभाव, जिसे आज वो ज्ञान सामान्य वाली बात नहीं कही थी, कुमति ज्ञान, तो कु को निकाला, मति को निकाला और ज्ञान सामान्य को रखा, बराबर। जैसे बहिरात्मा, अंतरात्मा, परमात्मा, बहिर को निकालो, अंतर को निकालो, परम को निकालो, रखो कौन? आत्मा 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 आत्मा। बात समझ में आ रही है? मतलब बहिरात्मा का स्वरूप समझने वाला भी आत्मा ही समझ रहा है, आत्मा को ही समझ रहा है। ऐसे अंतरात्मा परमात्मा, मतलब ये एक ट्रिक्स हैं समझने की, सारी शैलियां हैं। जानने रूप पर्याय के कारण ही आत्मा ज्ञायक कहा जाता है। जानने रूप पर्याय के निषेध हो जाने पर आत्मा को ज्ञायक कहना भी संभव नहीं होगा। देखिए, वस्तु स्वरूप में क्या है, कितना है, और वस्तु स्वरूप में किसको विषय बनाना है, दृष्टि को दृष्टि अपनी दिव्य दृष्टि से रास्ता उसमें से माप लेती है। ये कलाकारी है सच में। तो इसमें सातवीं गाथा में साफ साफ कहा है कि आत्मा ज्ञान नहीं है, दर्शन नहीं है और चारित्र भी नहीं। कितना, कितने सॉलिड कॉन्क्रीट शब्दावली है। आत्मा ज्ञान नहीं है, दर्शन नहीं है और चारित्र भी नहीं है, वह तो मात्र ज्ञायक ही है। कहा ना? तो अब वो ज्ञान भी नहीं, दर्शन भी नहीं, चारित्र भी नहीं, तो फिर वो ज्ञायक कैसे रहेगा वो? तो उसकी जो भाषा है वो ज्ञान नहीं है, मतलब ज्ञान गुण भेद को खड़ा नहीं करो उसमें, गुण है उसमें, दर्शन है, चारित्र है, लेकिन अनुभव के काल में, अनुभूति के काल में, उस द्रव्य स्वभाव, अभेद स्वभाव, भाव की दृष्टि के विषय के समय में गुणभेद नहीं है, जैसे कि पर्याय भेद भी नहीं है। इस रूप से अब यहाँ इस क्रम में, प्रवचन के क्रम में गाथा ली है। एक बार गाथा का पाठ करते हैं। व्यवहारेणुवदि सदि
वदि सदी
नाणिस चरित
राणिस चरित दंसणं राणं णवीणाणं न चरेत।
दंसणं णाणं नवीणाणं न चरितं न दंसणं जाणगो शुद्धो।
बोलिए हरि गीतिका बोलिए।
द्रग ज्ञान चारित जीव के हैं, यह कहा व्यवहार से ना ज्ञान दर्शन चरण ज्ञायक शुद्ध है परमार्थ से।
ज्ञानी के ब्रैकेट में क्या लिखा है?
देखो, जहाँ जहाँ भी समय सार आदि ग्रंथों में, अध्यात्म ग्रंथों में ज्ञानी पद का प्रयोग होगा, वहाँ वहाँ बिल्कुल मूल अर्थ में समझना यह आत्मा की बात है, बराबर? अन्यत्र कहीं प्रकरणवश आत्म साधक सम्यक ज्ञानी की बात आती है, वो अलग बात है। ज्ञानी के अर्थात आत्मा के ज्ञान, दर्शन और चारित्र, ये तीन भाव व्यवहार से कहे जाते हैं। मनीष जी ने एक शब्द का जोरदार प्रयोग किया था परसों के स्वाध्याय में, निश्चय और व्यवहार का उपक्रम किया। कहा था आचार्य कुंदकुंद देव ने निश्चय और व्यवहार का उपक्रम किया। ये उपक्रम ये है यहाँ इस गाथा में कि ज्ञानी के ज्ञान, दर्शन और चारित्र ये तीन भाव व्यवहार से कहे जाते हैं। देखो भाव शब्द का प्रयोग किया है, निश्चय से, परमार्थ से बराबर ज्ञान नहीं है, दर्शन नहीं है और चारित्र भी नहीं है। ज्ञानी अर्थात आत्मा को एक शुद्ध ज्ञायक ही है। इससे पहले अपन ने पढ़ा था, ये दृष्टि का विषय इसमें से निकलता है दोनों गाथाओं में से। यहाँ कोई ऐसा भी प्रश्न कर सकता है, अब थोड़ा सा एक कलश लिया है, बासठ नंबर का कलश, संधि देखिए। यहाँ तो आप कह रहे हैं, कह रहे हो कि आत्मा ज्ञान नहीं है, जबकि हमने तो कलश भी पढ़ा है जिसमें यह कहा गया है कि आत्मा ज्ञान ही है, ऐसा लिखा है। आत्मा ज्ञानम स्वयं ज्ञानम ज्ञानात् अन्यत् करोति किम परभावस्य कर्तात्मा।
कर्तात्मा मोहोऽयं व्यवहारिणा।
व्यवहारी जनों का ये मोह है केवल, बराबर। ज्ञान स्वभावी जीव करे ज्ञान से भिन्न क्या, कर्ता पर का जीव जगत जनों का मोह।
करे ज्ञान से भिन्न क्या करता पर का जी जगत जनों का मोह।
इस कलश का मूल संदर्भ समय सार में से देखिएगा, कैसे अकर्ता स्वभाव से संबंधित इस कलश का वहां संदर्भ है। कली कली खिल जाए अपने को, कलशों के संदर्भों को भी अपन देखेंगे तो बराबर। जैसे आज उन्यासी नंबर की गाथा और अस्सी नंबर की गाथा की उत्थानिकाएं पड़ी थी भाई साहब ने, हमने कमर कसी है, बराबर, बद्ध कक्षा हाँ, हमारी मति व्यवस्थित हुई है, मैं मतिर व्यवस्थिता। ये भाषा शैली क्या है? मतलब हम अरुण जी भाई साहब, हम हमारे बीच में ऐसे बस एक दो वाक्यों का आदान प्रदान हुआ, तो यही तो है ना वीर शक्ति का स्फुरण, और क्या है? हाँ, यही तो शक्ति का संचार है आचार्य के चित्त में। आत्मा ज्ञान स्वरूप है, स्वयं ज्ञान ही है, अतः वह जानने के अतिरिक्त और क्या करे। क्या लिखा है इसमें? जानने के अतिरिक्त और क्या करे। सुनना गुरुदेव श्री मालूम कैसे बोलते हैं?
दुनिया को जानना ये करना लगता ही नहीं है। જાણવું એ કરવું નથી, જાણવું એ કરવું લાગતું જ નથી। मतलब करना ही करना लगता है, जानना ही करना लगता ही नहीं है दुनिया में। और असल में तो जानना ही तो कर्तव्य है, वही तो मूल कर्तव्य है जिसमें कोई कर्तृत्व बुद्धि नहीं है। आदरणीय बड़े पंडित जी साहब का एक बहुत सुंदर वाक्य है, कर्तव्य अलग है और कर्तृत्व अलग है। क्या कहा? कर्तव्य अलग है और कर्तृत्व अलग है। कहीं कर्तव्य के बहाने रेड सिग्नल, कहीं कर्तव्य के बहाने कर्तृत्व तो पुष्ट नहीं हो रहा है। पूरी व्याख्या है, आधा पौन घंटे का स्वाध्याय, बहुत जोरदार। कहीं हम भ्रम में हो, ये तो हमारा कर्तव्य है, ये तो हमारा कर्तव्य है, ये तो हमारा कर्तव्य है। जैसे वो अभय जी भाई साहब एक उदाहरण देते हैं कि आत्मा करता है, निबंध स्पर्धा रखी गई, नंबर आया, भाई आपका नाम क्या? अक्षत, हर्षित, सॉरी हर्षित, हर्ष, हर्षित, ओके ओके, हर्षित, ठीक है। हर्षित जी का नंबर आया तो पूछा शांति जी भाई साहब ने, हर्षित ये आप ही ने लिखा है? जी भाई साहब। आप ही ने लिखा है? जी जी भाई साहब, बराबर। अच्छा निबंध का नाम क्या है? आत्मा तो अच्छा आप ही ने लिखा? सर भाई साहब मैंने ही लिखा है। अब वो निबंध का विषय तो है आत्मा अकर्ता है, और भाई साहब के मतलब शांति जी भाई साहब के नहीं, हाँ हर्षित जी के भाव भाषण में क्या है ये तो सुनो मित्रों, कहीं कर्तव्य भावना के साथ कर्तृत्व बुद्धि तो पुष्ट नहीं हो रही है। ये है अध्यात्म का अर्क है, ये, ये मर्म है। होवे अलग बात है, जानना होने दो हो भी सहज, जानो मत जानना। हाँ? तो देखिए, अर्थात वह मात्र जानने वाला ही है, आत्मा पर भावों का करता है ऐसा मानना व्यवहारी जनों का मोह है, अज्ञान है, अर्थात व्यवहारी जन मोह से ऐसा कहते हैं। बल्कि तो मान्यता में भी तो ऐसा ही पड़ा है। तो ये सारा थोड़ा सा प्रकरण, इसमें एक मैंने विद्यार्थियों से संबंधित एक बहुत बढ़िया बात कही थी आज, एक सुभाषित क्षणशः कणशश्चैव वाली। दादा ने एक इसमें प्रयोग किया 21 नंबर के पृष्ठ पे, सुखार्थिनो कुतो विद्या विद्यार्थिनो कुतः सुखम। 21 पृष्ठ पे सुख के चाहने वाले को विद्या कहाँ से प्राप्त होगी और विद्यार्थी को सुख कैसे प्राप्त हो सकता है, उसका संदर्भ, उसका सारा कथानक जो है वहाँ से आप लोग पढ़िएगा। बाकी शेष जो इसका सारा प्रकरण है अब ज़रूर देखिए उसमें बस एक दो तीन मिनट हैं, मैं आपको एक बहुत मार्मिक प्रकरणों की तरफ बहुत बुद्धिपूर्वक ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। चाहे तो आप नोट भी कर सकते हैं, दृष्टि के विषय को बल मिले आपको समझने के लिए, इसलिए दो चार वाक्य में आपको कहना चाहता हूँ। सुनिए आदरणीय बाबूजी की भाषा में, ध्रुव तत्व श्रद्धा के लिए मुख्य तत्व नहीं है। क्या कहा? ध्रुव तत्व जो है वो श्रद्धा के लिए मुख्य तत्व नहीं है, वरन वह उसका सर्वस्व ही है। क्यों क्यों ऐसा कहा? क्यों क्यों मुख्य तत्व है, मुख्य तत्व है तो दूसरा भी कोई गौण है, ये बात आई ना उसमें। और विषय क्या चल रहा है? दृष्टि का विषय। बात समझ में आ रही? कितना जोर दिया है। ध्रुव तत्व श्रद्धा के लिए मुख्य तत्व नहीं, वरन वह क्या है? वह उसका सर्वस्व ही है। इसलिए सम्यक दर्शन स्वयं को, मतलब वो दृष्टि स्वयं को, अपने को मिटाकर, देखो मिटाकर, आज सुबह के दादा के स्वाध्याय में वो जो चल रहा था ना, इसमें जिनवाणी चल रही उसमें आविर्भाव तिरोभाव वाला विषय चल रहा था कि अपने को मिटाकर ध्रुव का दर्शन करता है, वह अपने को गौण की कक्षा में भी नहीं रखता। क्या कहा है? मुख्य और गौण किसमें होते हैं? श्रद्धा में या ज्ञान में? बोलो, ज्ञान में होते हैं। श्रद्धा में सर्वथा होती है। ये जोरदार है बात इसमें समझने जैसी, लेकिन उसकी भी अपेक्षा बराबर समझना। ध्रुव ये हो गया। श्रद्धा में स्वयं श्रद्धा का भी अत्यंत तिरोभाव होकर, वो जो विषय है दृष्टि का, उसमें उस दृष्टि का भी अत्यंत तिरोभाव होकर एकमात्र पूर्ण का वर्चस्व ही आविर्भूत रहता है। उसमें ज्ञान की भांति मुख्य एवं गौण की कोई व्यवस्था नहीं है। चैतन्य की चहल पहल में ही ये सारे सोनेरी टुकड़े जिसे कहते हैं, टुकड़ा टुकड़ा सोना। स्वयं अहम, यह अहम की मिलावट वाला पूर्ण श्रद्धा का आलंबन नहीं है होता, वरना निरपेक्ष पूर्ण जो होता है, निरपेक्ष पूर्ण उसका आलंबन होता है। थोड़ी सी जिज्ञासा आप लोगों को होवे, इसलिए मैं ये पढ़ रहा हूँ। बहुत सुंदर वाक्य देखिए, अंतिम वाक्य। यदि श्रद्धा का स्वर यह हो कि मैं पूर्ण का अहम हूँ, क्या कहा? यदि श्रद्धा का स्वर यह हो कि मैं पूर्ण का अहम हूँ, पूर्ण का अहम हूँ, यदि श्रद्धा का स्वर ऐसा होवे तो इस स्वर में पूर्ण का अहम नहीं, वरन अहम का अहम प्रवर्तित हो गया उसमें। तो और वह स्पष्ट मिथ्या दर्शन ही है। ये बाबूजी वाला वाक्य जोरदार, बराबर? ऐसे ऐसे बहुत सुंदर सुंदर अपूर्व चैतन्य की चहल पहल का भी वांछन, पठन, पाठन दृष्टि के विषय के इन व्याख्यानों के साथ आप करिए। कल की अपनी अंतिम कक्षा होगी, उसमें भी कई ऐसे अन्य अनेक प्रमेय हैं, उनके हम आप लोग चर्चा के साथ विराम लेंगे। ओम नमः सिद्धेभ्य।
दृष्टि के विषयभूत परम शुद्ध निश्चय की अपेक्षा दर्शन ज्ञान चारित्र रूप समस्त गुण भेदों से रहित यह आत्मा एकमात्र ज्ञायक ही है। इस प्रकार दृष्टि के विषय भूत अंतर्गत सातवीं गाथा के माध्यम से आज यहाँ चर्चा हुई। जिनवाणी स्तुति के पश्चात तत्वार्थ सूत्र पर विद्वत संगोष्ठी का आयोजन।